क्या यह आपको सही लगता है? पैसा आपका, फ़ोन आपका, फ़ोन आपको चलाना है, लेकिन फिर भी आप ले आते हो किसी और की पसंद को, क्योंकि आपको बहुत ज़्यादा कुछ पता नहीं है फ़ोन के बारे में और आपको लगता है कि कहीं आप कोई और गलत फ़ोन लेके ना आ जाओ, इसलिए आप जाते हो अपने पड़ोसी के पास या फिर अपने कोई रिलेटिव के पास या फिर अपने कोई दोस्त के पास। आप जब उनको पूछते हो तो वो भी आपको सजेस्ट करता है, वो आपको गाइड करता है कि आप इस फ़ोन को ले लो, हो सकता है उस दाम में उस वक्त हो सकता है कोई और फ़ोन, अच्छा फ़ोन अच्छा कॉन्फ़िगरेशन में मिल रहा हो, क्योंकि वो आपको सिर्फ वही फ़ोन सजेस्ट करेगा जो उसने यूज किया है। मैं तो कुछ ऐसे लोगों को जानता हूँ, अगर आप उनके पास जाओ पूछने के लिए कि मैं कौन सा फ़ोन लूँगा, तो वो आपको मजबूर कर देंगे फ़ोन लेने के लिए वो फ़ोन जो फ़ोन उन्होंने यूज किया है पहले से, क्योंकि वो फ़ोन मेरा अच्छा गया, आप लो यार बहुत अच्छा है, ऐसा है वैसा है, मतलब बहुत अच्छा गया, आप उसको ले ही लो। तो इस तरह से क्या होता है, आपका माइंड जो है वो डाइवर्ट हो जाता है, तो आप ले जाते हो उस फ़ोन को, जबकि उस वक्त और कोई अच्छा सा फ़ोन अच्छे कॉन्फ़िगरेशन में आपको अच्छा प्राइस में मिल रहा हो, लेकिन फिर भी आप ले आते हो वही पुराना सा फ़ोन। इन सब चीज़ों के अलावा अगर आप कभी जाते हो दुकान में, आपको ज़्यादा कुछ पता नहीं है और हल्का फुल्का थोड़ा बहुत पता भी है, तब भी आप चाहते हो दुकान में कि भाई मेरा ये बजट है, आप इस रेंज का कोई एक फ़ोन दो, तो वो लोग आपको कुछ इस तरह से समझाएंगे, वो कंपेयर करके आपको वहाँ पे दिखाएंगे कुछ ऐसे फ़ोन्स के बारे में जो फ़ोन जो कंपनियाँ उनको ज़्यादा कमीशन देती है। ऐसा होता है, आप अगर कभी गए होगे इस तरह का बिना जानकार के, तो आपको पता होगा कि आपके साथ भी ऐसा हो चुका होगा। आप सोच के घर से जाते हो इस ब्रांड को लेना है या इस मॉडल को लेना है, लेकिन दुकान आप जब पहुंचते हो तो वहाँ पे एकदम से सारी चीज़ें बदल जाती हैं और आपका दिमाग जो है दूसरा आपका पसंद बदल के दूसरा फ़ोन पे चला जाता है। और अगर आपको थोड़ी बहुत पता भी है तो आप उसके साथ बहस नहीं कर पाओगे, क्योंकि आपके जैसे रोज़ाना दस से बीस कस्टमर वो फेस करता है। आप तो एक बार एक कई महीनों के बाद एक बार जाते हो फ़ोन खरीदने के लिए, बट वो रोज़ाना दस से बीस लोगों को इस तरह के लोगों को फेस करता है, तो वो जाहिर सी बात है वो आपसे जीत जाएगा और आपको मजबूर आप हो जाओगे उस फ़ोन को लेने के लिए जो फ़ोन वो आपको बोल रहा है। तो ऐसे में नुकसान सिर्फ आपका है। तो ऐसे में मैं आपसे सिर्फ एक बात कहूँगा कि आप पहले अपना बजट को सिलेक्ट करो, उसके बाद ऑनलाइन सर्च कर लो। ऑनलाइन कैसे सर्च होता है वो मैं आपको अभी बताने वाला हूँ। उसके बाद अपने दोस्त, रिश्तेदार या फिर आपके पड़ोसी जो भी है, आप उनसे थोड़ी बहुत राय ले लो। उसके बाद आप जाओ, जाके फ़ोन खरीदने के लिए दुकान में जा सकते हो, जिससे आप थोड़ी बहुत बहस कर पाओगे। उसके बाद आपको तो पहले से पता ही होगा कि कौन सा फ़ोन आपके लिए अच्छा होगा, तो फाइनली आप उस फ़ोन को लेके आ पाओगे। इसके अलावा अगर आपके पास टाइम की कमी है तो आप ऑनलाइन देख के ऑनलाइन ही पसंद कर सकते हो आपको कौन सी फ़ोन चाहिए। आप अपनी फ़ोन को सिलेक्ट कर लो, करने के बाद आप ऑनलाइन ऑर्डर भी कर सकते हो या फिर मार्केट से जाकर डायरेक्ट आप उसको खरीद सकते हो।
तो यहाँ पे मैं आपको एक Website के बारे में बताने वाला हूँ जिसका नाम है ninety one mobiles dot com. Ninety one mobiles dot com अपने पीसी के ब्राउजर में आपको एंटर करना है। एंटर करने के बाद ये इस तरह का एक पेज आपके सामने आ जाएगा। अगर आपके पास फ़ोन है तो आप अपने फ़ोन में भी एक एप्लीकेशन है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हो। उस एप्लीकेशन में उसमें भी बिल्कुल ऐसे ही आप सर्च कर पाओगे। तो यहाँ पे बहुत सारी ऑप्शंस आपको मिल जाती है, लेकिन यहाँ पे आप नीचे की तरफ न जाते हुए यहाँ पे देखिए ये है let's find a mobile for you, और यहाँ पे बाय प्राइस में सिलेक्ट कीजिए। जैसे कि मान लेते हैं आपका बजट है आठ हज़ार रुपये से लेकर के पंद्रह हज़ार तक। अभी देखिए यहाँ पे आपको आठ हज़ार फिल करना है, उसके बाद यहाँ पे आपको देना है पंद्रह हज़ार दिया। अब आप यहाँ पे सर्च कीजिए फाइंड मोबाइल्स, आपके सामने बहुत सारी मोबाइल्स की लिस्ट आ जाएगी। अभी यहाँ भी आपके लिए बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट होगा फ़ोन को चुनने के लिए। तो यहाँ पे देखिए पॉपुलैरिटी है, यानी कि जो सारे फ़ोन्स पॉपुलर है ज़्यादा वही फ़ोन्स आपको शुरुआत में दिखेंगे। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे प्राइस को सिलेक्ट करना है, तो प्राइस पर क्लिक कीजिए। उसके बाद आप देख सकते हो यहाँ पे पंद्रह हज़ार का फ़ोन जो है वो पहले आ चुका है। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं ये है हाईएस्ट टू लोएस्ट का फ़ोन आ गया। तो यहाँ पे हमें चाहिए लोएस्ट टू हाईएस्ट, यानी कि आठ हज़ार से लेकर के पंद्रह हज़ार तक। पहले आठ हज़ार का चाहिए, उसके बाद पंद्रह हज़ार। तो उसके लिए आपको फिर से एक बार इस पर क्लिक करना है। अब जो है सबसे पहला फ़ोन जो है वो आठ हज़ार का यहाँ पे शो हो रहा है। तो अभी भी बहुत सारी चीज़ें बाकी है, जैसे कि यहाँ पे फीचर्स की अगर बात करें, आपको कौन कौन सी फीचर अपने फ़ोन के अंदर चाहिए, तो यहाँ पे आप इन सब चीज़ों को सिलेक्ट कर सकते हो। जैसे अगर आपको चाहिए फिंगरप्रिंट का स्कैनर होना चाहिए तो आप इस पर क्लिक कर दो। तो अभी जितने सारी फ़ोन्स के अंदर में फिंगरप्रिंट की फीचर है वही सब फ़ोन्स आपके सामने दिखेंगे। उसके बाद यहाँ पे अगर ब्रांड की बात करें तो यहाँ पे आपको जिन जिन ब्रांड्स के फ़ोन चाहिए, अगर आप चाहते हो कि आप सैमसंग का लोगे या लेनोवो का लोगे या नोकिया का लोगे, जो भी आपको फ़ोन अपने ब्रांड एकदम मतलब यही सारे ब्रांड्स के अंदर ही मुझे लेना है, इसके अलावा कोई दूसरी ब्रांड नहीं लेना है, तो आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो। अदरवाइज इस चीज़ को आप ऐसा ही छोड़ दो ताकि आपको सारे कंपनियों के सारे फ़ोन्स आपको आपके सामने दिख जाएंगे। अब यहाँ पे नीचे है स्क्रीन साइज का। स्क्रीन साइज आपको क्या क्या चाहिए आप यहाँ भी सिलेक्ट कर सकते हो। जैसा कि आपका अगर पाँच इंच तक आपको चलेगा तो आप पाँच से लेकर के साढ़े पाँच तक सिलेक्ट कर सकते हो, जिसमें एक सौ दस फ़ोन्स आ जाते हैं। ठीक है, तो मैं यहाँ पे साढ़े पाँच पाँच से लेकर के साढ़े five point two to five point five inch का मैं सिलेक्ट कर दिया हूँ यहाँ पे। उसके बाद नीचे अगर पिक्सल डेंसिटी की बात करें तो यहाँ पे पिक्सल डेंसिटी आ जाता है, जिनमें आपको किसी को चूज करना है। तो इसको मैं फिलहाल ऐसे ही छोड़ देता हूँ। इसके बाद मुझे चाहिए गोरिल्ला ग्लास का प्रोटेक्शन, तो गोरिल्ला ग्लास को आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो। अदरवाइज अगर आपको चाहिए, देखिए यहाँ पे गोरिल्ला ग्लास में है, गोरिल्ला ग्लास फाइव में जीरो फोन है, गोरिल्ला ग्लास फोर में फोर फोन है, और गोरिल्ला ग्लास सिर्फ अगर गोरिल्ला ग्लास की बात करें तो फोर्टी सिक्स फोन है, तो सिर्फ गोरिल्ला ग्लास ही रहने देते हैं। उसके बाद अगर आपको चाहिए एमोलेड डिस्प्ले तो आप यहाँ भी क्लिक करके एमोलेड डिस्प्ले को सिलेक्ट कर सकते हो।
उसके बाद यहाँ पे स्क्रीन रिजोल्यूशन में है एच डी और फुल एच डी, तो मैं यहाँ पे फुल एच डी को सिलेक्ट करता हूँ। उसके बाद कैमरा चाहिए आपको जितना भी मेगापिक्सल का, आप उसको सिलेक्ट कीजिए, लेकिन मैं यहाँ पे इसको ऐसा ही छोड़ देता हूँ क्योंकि जितने सारे फ़ोन्स आएंगे वहाँ पे मैं देख लूँगा किसका कैमरा ज़्यादा है किसका कैमरा कम है। यहाँ पे नीचे फ्रंट कैमरा, ये ऊपर वाला था मेन कैमरा का, यहाँ पे फ्रंट कैमरा का, और यहाँ पे मेन कैमरा फीचर्स, यहाँ पे फीचर, यहाँ कैमरा के साथ में आपको क्या क्या फीचर्स चाहिए वो सारी चीज़ें हैं। उसके बाद फ्रंट कैमरा का फीचर्स आपको जो भी चाहिए आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हो। वीडियो रिकॉर्डिंग का रिजोल्यूशन है, आप इसको भी यहाँ से देख सकते हो। उसके बाद आते हैं processor, Android O S operating system में एंड्रॉयड है यहाँ पे, फिर विंडोज़ फोन, बाकी सारे, लेकिन अभी क्या सिर्फ थर्टी फोर android फोन से इस प्राइस में है। तो क्योंकि बहुत सारे कॉन्फ़िगरेशन मैंने जो मिला है उसके अंदर android phones ही आते हैं, इसलिए एंड्रॉयड फ़ोन ही हाईलाइट हो रहा है और कुछ है नहीं इसके अंदर। उसके बाद प्रोसेसर की बात करते हैं तो देखिए टू गीगाहर्ट्ज़ अगर आप सिलेक्ट करते हो तो यहाँ पे सोलह फ़ोन आपको मिल जाएंगे, सिक्सटीन फ़ोन्स। और यहाँ पे प्रोसेसर का कोर, यहाँ पे क्वाड कोर है, ऑक्टा कोर है, डेका कोर है, सिक्सटी फोर बिट आर्किटेक्चर भी आपको इसके अंदर मिल जाएगा। तो यहाँ भी आप इसको सिलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद सिस्टम ऑन चिप है, फिर रैम है, रैम को मैं यहाँ पे फोर जी बी दे देता हूँ। और फाइनली यहाँ पे नीचे हमें मिल जाएगा बैटरी का, तो बैटरी भी आपको जितना चाहिए तीन हज़ार पाँच सौ मेगाहर्ट्ज एंड एबव, इसको मैं दे देता हूँ, आपको जो पसंद है आप दे सकते हो। अब हम यहाँ पे देखेंगे जितने सारे जो फ़ोन्स थे वो हमारे सामने आ चुके हैं। मैंने जितनी सारी कॉन्फ़िगरेशन दी उसमें सबसे पहला आ रहा कूलपैड का कूल वन डुअल आ रहा, जिसका प्राइस होगा दस हज़ार एक सौ निन्यानवे रुपये। इस तरह की बहुत सारी फ़ोन्स आपको इसके अंदर मिल जाएंगे, आप देख सकते हो। इसके बाद जो सबसे बड़ा चीज़ है मैं आपको यहाँ पे बता दूँ, जैसे कि यहाँ पे आप देखो Lenovo के एट प्लस का पूरी कॉन्फ़िगरेशन यहाँ पे है। उसके बाद यहाँ पे जो प्राइस है, प्राइस के नीचे सी मोर प्राइसेस है, इसके ऊपर आप अगर अपने माउस कर्सर को ले जाते हो तो आपको यहाँ पे इसका प्राइस दिखेगा, साथ में ये भी दिखेगा कि ये फ़ोन कौन सी Website में इस प्राइस में मिल रहा है, और ये सबसे कम प्राइस इसका होगा। उसके बाद कोई और भी फ़ोन को यहाँ पे देख, Lenovo P to का है, आप यहाँ देख लो, ये भी चौदह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में फ्लिपकार्ट में अवेलेबल है। इस आ, सबसे कम मेरे ख्याल से होगा ये चौदह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, क्योंकि सबसे कम जहाँ का होता है ये वहीं उसी साइट का दिखाता है। उसके बाद यहाँ पे देख लो और एक फ़ोन को मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पे बहुत सारी वेबसाइट्स भी इसके आपको मिल जाएंगी जहाँ से आप इस फ़ोन को परचेस कर सकते हो। सबका अपना अपना प्राइस है और सारे प्राइस आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। तो इस तरह से आपको फ़ोन के कॉन्फ़िगरेशन के साथ में आपको प्राइस का भी पता चल जाएगा, जहाँ पे ऑनलाइन प्राइस क्या है। उसके बाद आप जाओ मार्केट में, मार्केट में भी पूछ लो उसका प्राइस क्या है, जहाँ से आपको सस्ता पड़ रहा है आप वहाँ से ऑर्डर कर सकते हो। लेकिन यहाँ पे और एक बात मैं आपको बता दूँ, जब आप फ़ोन को सर्च करोगे उस दौरान आप कम से कम चीज़, जैसे कि जो सारी चीज़ें आपको ज़रूरी है, जैसे कि स्क्रीन साइज, वो एकदम ज़रूरी है।
स्क्रीन साइज को आप दीजिए। उसके बाद ज़रूरी है रैम का, तो रैम आपको जितना चाहिए वो रैम को फिल कीजिए। उसके बाद अगर आपको ज़रूरी है ये डिस्प्ले का प्रोटेक्शन तो आप दे सकते हो। बैटरी कैपेसिटी अगर आपको एकदम ज़रूरी है कि इतना ही बैटरी कैपेसिटी का चाहिए तो वो दे सकते हो। मैं कहूँगा कम से कम चीज़ आप दो ताकि आपको बहुत ज़्यादा फ़ोन्स मिल जाएंगे जिसमें आप चूज कर पाओगे। अगर सारी चीज़ें आप दे देते हो तो मेरे ख्याल से एक या दो फ़ोन आएंगे जिसमें आपको आ, बहुत सारे फ़ोन्स ऐसा हो सकता है कि किसी में रैम अगर आप एडजस्ट कर सकते हो, चार के बजाय आपको तीन जी बी रैम में आपका काम हो जाएगा, तो बाकी सारी चीज़ें हो सकता है उसके अंदर सिर्फ रैम कम है लेकिन बाकी सारी चीज़ें हो सकता है उसके अंदर अच्छा है जिसमें आप एडजस्ट कर सकते हो रैम के साथ, लेकिन उसके साथ में आपको बहुत सारी चीज़ें अच्छी अच्छी चीज़ें मिल जाती। तो मैं कहूँगा आप कम से कम चीज़ फील करो जो आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इस Website और इसका एप्लीकेशन का लिंक, डाउनलोड लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से डाउनलोड करके अपने फ़ोन में इंस्टॉल करके आप अपने फ़ोन में भी देख सकते हो। अगर आपको फ़ोन में यूज करने में कुछ दिक्कत होता है तो आप मुझे कमेंट करो, मैं इसके लिए एक फ़ोन का भी वीडियो बना के फ़ोन में किस तरह से आपको सर्च करना है एक वीडियो बना के आपके लिए अपलोड करूंगा। उम्मीद करता हूं गाइज आपको आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, इस वीडियो को दूसरों तक पहुंचाने के लिए वीडियो को शेयर कीजिए, और अगर आपका कोई भी राय है, कोई भी सुझाव है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। आपके सवालों के जवाब देने की मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल को एक्टिवेट कीजिए, जिससे हमारे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक आ सकेगी। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं कुछ नई वीडियो नई टेक के साथ में। तब तक के लिए bye bye and take care.